असलाम अलोकुम डियर स्टुडेंट्स, होप यौल अर फाइन Software Verification and Validation की Lecture Series का आज हमारा 5th lecture है Previous lecture में हम Verification and Validation को देख चुके हैं हम इसके different stages को देख चुके हैं, different phases को देख चुके हैं ठीक है, उसके लाग हम different strategies को discuss कर चुके हैं तो आज के lecture में हम तुरह सा discuss करेंगे Quality Management को कि Quality Management क्या होती है इससे पहले कि मैं Quality Management को discuss करूँ हमने पहले भी Quality को देख का है, कि Quality से क्या मुराद है आज फिर हम क्या करते हैं, Quality की Definition को एक दफार Review कर लेते हैं ताकि जो next step हमारा Quality Management का है, हम उसको बहुत अच्छे तरीके से understand कर सकें तो Quality के अगर बात करें, तो basically क्या होता है, fitness for purpose होती है किस purpose के लिए, कि हमने जो, हमने confirm करना होता है कि हमारी जो output है, या हमारा जो process है या वो क्या user की requirement को meet कर रहा है या नहीं कर रहा तो नीचे अगर आप दूसरी definition पर work करें degree to which project deliverables meet requirements तो किसकी requirements को meet करें, user की या client की जो person जो है ना वो software बनवाना चाहा रहा है, तो हम quality में यहीं चीज़ चेक करते होते हैं कि हमारा जो software है, या हमारी जो product है वो हमारे client की या user की requirement को किस हद तक fulfill कर रही है तो जितना ज्यादा वो उसकी requirements को meet कर रही होगी, उतनी ही उस product की या उस software की quality जो होगी वो बेतर होगी इसके अलावा software की आगर हम बात कर रहे होते हैं, तो उसमें quality से मुनाद हम यह भी लेते होते हैं कि वो software कितना mature है, means decision making में कितना ज्यादा efficiency के साथ वो काम perform कर रहा है या कितना ज्यादा efficient है, तो यह चीज़ भी हमें quality measure करने में helpful साबिर होती है इसके बात quality management के अगर हम definition की बात करें, तो quality management क्या है quality management basically वो act है जिसके थरू हम तमाम activities को, task को, जो हम accomplish करते हैं किसी भी desired level of excellence को maintain करने के लिए, वो सब क्या होते हैं, quality management के अंदर आते हैं इसके अलावा इसके अंदर हम determine करते होते हैं कि quality policies होती हैं, हम वो भी determine करते होते हैं उसके अलावा हम quality plan यहां पे करते होते हैं, quality assurance को हम यहां पे plan करते होते हैं कि हम quality को किस तरह से assure करेंगे, उसके अलावा quality controls के बारे में DCA हम यहां पर perform करते होते हैं और quality को improve किस तरह से करना है तो basically अगर हम shorter में बात करें तो quality management जो है ये एक document भी होता है जो हम क्या करते होते हैं जिसके अंदर ये तमाम चीजे हम record करके रखते होते हैं कि पहले से plan कर लेते होते हैं कि हमने quality को control किस तरह से करना है जो product या जो हमने product बनानी है जो हमने service provide करनी ह हैं वो किस quality की होगी उसका पूरा का पूरा एक plan कर लेते हैं उसके बारे में सारा documentation perform कर लेते हैं quality control महाँ पर define कर लेते हैं quality assurance महाँ पर define कर लेते हैं उसके लावा quality के हमाले से planning होती है कि हमने इस तरह से quality को maintain करना इसके raw materials यह होंगे यह हमें कोई software की अगर हम बार कर रहे है तो software के लिए हमें क्या होगा कि कौन-कौन से हमें API का इसका इस्तमाल करना पड़ेगा या third party तूर्स का हमें इस्तमाल करना पड़ेगा तो वो कौन-कौन से होंगे किस quality के होंगे तो यह सारी चीज़ें वो start में पहले से ही plan कर ली जाती है तो quality management system जो होता है वो basically एक formalized system हो जिसके अंदर क्या होता है जो के एक document होता है जिसके अंदर हम processes को procedures को responsibilities को achieving quality policies को और objectives को जहाना । टॉक् aesthetics कर लेते हैं एक डाकुमेंट्क में untab फॉकस करते होते हैं कि हमने खॉक्सबूकनी पूट। बना कर देनी कि यह जह रहे रहे हैं यह डिली चीजसें और अपने प्रिवेशं छेया में इन ने सब आधे और यह से डियतने में दिजकूसत कर चूके हैं कवरण कर लेंगे quality management basically जो हमने last time पढ़ा था quality assurance quality control वो इसी की दोनों जो है ना वो सब forms जहें basic जो होता है वो quality management document होता है उसी के अंदर जो है न हम ये चीज़े न शौर कर रहे होते हैं कि quality assurance किस तरह से हो रहे है quality control किस तरह से हो रहा है उसके benefits क्या होंगे उसके drawbacks क्या होंगे उनको किस तरह से overcome किया जाता है तो quality management के अंदर ही हम यह सारी चीज़े जो है ना plan कर रहे होते हैं उसके इलावा किसी भी organization की activities customer के point of view से जो होती है उनको अगर हम actively perform करने के लिए बहुत जादा helpful होता है उसके लावा regulatory requirement जो होती है customer की उनको improve करने में quality management system बहुत जादा helpful साबित होते है इसके लावा efficiency जो होती है हमारी product की उसको भी maintain करने में quality management system का बहुत एहम केदार होता है क्योंकि quality management system अगर हमारा strong होगा कि हम जो product बनाने जा रहे हैं उसको हम strong way से उसकी quality के बारे में हमने अच्छे से plan किया वा होगा हर चीज़ को एक proper way से हमने organize किया वा होगा तो then obviously बात है कि उसकी quality भी अच्छी होगी अगर हम अपने course की ही बात करें अगर तो हमारा course जो है lesson plan proper ना बना वा हो हमारे lectures ना properly categorize ना होवे हो ऐसा हो कि एक topic जो हमने पहले पढ़ना था वो हम बाद में पढ़ रहे हैं और जो topic बाद में पढ़ना था वो पहले पढ़ लें तो इससे क्या होगा efficiency जो होगी वो decrease होजेगी reason क्या थी कि lesson plan जो है ना वो strong नहीं था वो अच्छा नहीं था उसमें जो हमारी quality थी lecture deliver की वो अच्छी नहीं रही तो then हमारे पास क्या होजेगी problem आजेगी तो उससे avoid करने के लिए हम लोग क्या करते होते हैं कि quality management system में हम पूरा का पूरा एक plan त्यार कर लेते होते हैं और चीज़ के एंशोर करने के लिए और then हम उसको जो है ना implement करते होते हैं so इसके benefits की अगर हम बात करने कि quality management system के benefits क्या है तो quality management system किसी भी organization की performance के अंदर बहुत ज़्यादा helpful साबित होती है उसकी performance को अच्छा बनाने हैं बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करता है basically इसकी जो benefits हैं वो दो major point of view से होते हैं एक होता है customer point of view से दूसरा होता है organizational requirements के point of view से कि customer की requirement के point of view से हम देखते हैं कि हम customer की requirements को किस हद तक meet कर रहे हैं और दूसरा यह देखते होते हैं कि organization की requirements हैं वो किस हद तक meet हो रही है in terms of cost और resources के manner में कि हमारे किसी organization के resources हैं उनके resources को हम किस तरह से properly utilize कर सकते हैं यह चीज़ हम quality management system में ही plan करते होते हैं और cost effective किस तरह से बना सकते हैं अब ऐसा नहों कि हम एक software बनाने जा रहे हैं उसकी total cost has cost 50,000 rupees तो हमने क्या किया जी हमी भरली 50,000 में आपको यह product बना के दे देंगे लेकिन जब हम बनाने लगे तो हमें यह realize होता हुआ कि इसकी actual cost 50,000 नहीं 1,000,000 rupees थी और हमने क्या किया 50,000 rupees के साथ agreement कर लिया हमने quality assurance को नहीं देखा, quality control के functions को नहीं देखा quality control की जो strategies थी, quality assurance की strategies थी हमने उनको नहीं देखा तो जब हम यह सारे कम perform नहीं करेंगे तो इसका मतलब है company loss में जा सकती है क्योंकि agreement तो company ने sign किया company नहीं उसकी 50,000 cost require की और client उसको pay करने के लिए तियार भी हो गया अब इसमें client का किसी किसा में कोई part नहीं आता part किसका है company end से है, organization end से है तो हमें क्या करना पड़ता है, दोनों बेसे quality management system को plan करना पड़ता है consumer requirement के point of view से भी customer requirement के point of view से भी और organization के point of view से भी हम क्या करते हैं quality management को properly plan करते होते हैं quality management को properly control करते हैं additional advantages जब हम यह दोनों काम कर लेते हैं कि major तो हमारे पास क्या है customer point of view से, organization point of view से decision ले रहे होते हैं कि हमने जो document बनाना है वो किस तरह से होगा, इनके दो documents थेयार होते हैं एक होता है customer के साथ जो agreement आपके साइन होता है दूसरा यह है कि आपने जो product बनानी है आपके जो employees है, आपकी team है उनको किस तरह से आपने टास्क साइन करने हैं वो उसका पूरा पूरी documentation होती है और हर level कोन कोन से task perform होंगे quality control किस तरह से होगी quality को assure किस तरह से किया जाएगा तो यह सारी बाते हम हर level पर meet up करने की कोशिश कर रहे होते हैं तो जब हम यह दोनों meet up कर लेते हैं यह दोनों को अच्छी तरह से plan कर लेते हैं तो इससे जो हमें benefit साथ से हसिल होते हैं वो कौन को से हैं first of all क्यों होता है defining, improving and controlling processes कि हमारे जो production के process है वो क्या है हम उसे properly define भी कर सकते हैं इसके थुरू और control भी कर सकते हैं और उसके लावा हम जो raw materials इस्तमाल कर रहे हैं जो waste material है उसको भी हम क्या है दुबारा utilize करने के लिए बारे में policy भी बना सकते हैं कि अगर in case कोई product हमने बनाई है और हम उसको दुबारा utilize करना चाहते हैं तो हम उसे utilize भी कर सकते हैं इससे क्योंगा जो waste होगा वो कम से कम होगा और quality भी हम इसके थुरू बेतर बना सकते हैं और हमारा material भी ज़्यादा से ज़्यादा utilize हो सकता है इसके थुरू या अगर APIs है हमने suppose एक API purchase की है पर चेस करें हर चीज़ अलग से परचेस करें तो then problem हो जाएगी तो हम क्या करते होते हैं कि हम एक होस्टिंग परचेस कर लेते हैं और domain परचेस कर लेते हैं उस domain पर फिर हम multiple host करवा सकते हैं multiple sites को host करवा सकते हैं उसका benefit यह होता है कि organizational point of view से भी हम budget को cost को जो है ना वो minimize कर सकते हैं और effectively जो है ना हम customers को जो है ना वो serve कर सकते हैं लेकिन अगर एक जो हमने buy किया वो ही अच्छी नहीं है अच्छी quality के नहीं है host इनके domain तो then क्या होगा कि आप multiple consumers को multiple customers को serve नहीं कर पाएंगे तो obvious सी बात है आपका customer आपके साथ loyal फिर नहीं रहेगा उस case में तो हम उसके लावा कि है preventing mistakes अब सावजे सी बात है कि हम अगर quality management को properly plan करवा होगा तो mistake के chances कम से कम हो जाएंगे लेकिन अगर हम randomly एक software हमेरे सामने आते हैं हमें कहा जाता है second में कहाँ कुछ होगा अगर हम यह सब चीज़े प्लाइन नहीं करते then क्या हो जाएगा mistakes के chances बहुत जादा बढ़ जाएंगे और mistakes बढ़ेंगी तो obvious सी बात है cost out of control जा सकती है और बहुत सारे जो हैना company को भी और customers को भी problems का सामना करना पढ़ सकता है तो then chances कम होंगे कि आप जो है ना आपका जो customer है वो किसी problem को face करे या आपके organization किसी problem को face करे इसके लावा product अगर आपकी अच्छी है तो एक product अगर आप की अच्छी है तो एक product अगर अगर आपने एक software बनाया हुआ है तो हो सकता है point of sale का अगर आपने जो खाने पीने की अशिया है इसके store के लिए आपने point of sale का software बना दिया अब एक और आपके बस client आता है वो कहता है कि जी मेरी electronics सी shop है और मुझे जो है ना point of sale का software चाहिए तो minor amendment के साथ आप उसी point of sale के software को उसके दूसरी shop पर भी implement कर सकते हैं ठीक है अगर आपकी product पहले वरी जो आपने पहला point of sale का बनाया है अगर वो अच्छी quality का बनावा है उसमें generalize चीज़ें ज्यादा रखी ही है port जो है वो आपका generalize है अच्छी तरह से आपने उसको properly testing उसमें perform की ही है unit testing perform की ही है तो आपको क्या होगा आप उसमें minor changing के साथ उसी product को design में minor changing करनी पड़ेंगी या back end पे minor changing के साथ आप उस product को क्या चर सकते हैं दूसरी shop के लिए बी electronic shop के लिए इस्तमाद कर सकते हैं तो इससे क्या होगा कि आपकी जो overall cost है वो भी minimize हो जागी और effort भी जो है वो भी minimize हो जागी उसके बार क्या है facilitating and identifying training opportunities तो ये depend करता है कि अगर आपने जो quality management का आप लोग plan कर रहे हैं आपकी organization प्लान कर रही है पहली बात तो ये कि organization को देखा जाता है कि organization small organization है या large organization अगर तो small organization है तो small organization के case में इस तरह से होता है कि वहाँ पे बहुत जादा training का जोने ट्रेंड नहीं होता जादा इनके training परवाइड नहीं की जाती लेकिन जो large organization होती है उनमें इन चीजों पर बहुत जादा focus किया जाता है तो वहाँ पे जो clients होते हैं या managers होते हैं उनको proper पहले training परवाइड की जाती है training परवाइड करने के बाद उनको कहा जाता है कि अब आपने जो training में सीखा उसको जो है ना practically organization के अंदर implement करें अपने projects को fulfill करने के लिए जो आपको projects assign किये गए हैं या जियन projects को आप लोग काम कर रहे हैं उनके अंदर इन strategies को उन सारी techniques को implement करें quality management plan उनका आप हमें बना कर दें तो ये सारा process जो है mostly large organization में होता है small organization में भी होता है लेकिन वहाँ पर इतना ज़्यादा जो है इस पर focus नहीं किया जाता है लेकिन preferable यह होता है कि आगर आपके organization small है या large है आप कोशिश करें कि आप पहले quality management plan प्रॉपरली बनाएं quality management system एक बनाएं कि जिसके थुरू आप अपनी products की अपनी services की quality को maintain रखें उसको manage करें उसके बार कि है engaging staff so engaging staff साफ़ज़ए सी बात है कि अगर आप quality management system में आपने हर चीज़ प्लाइन की है तो हाँ पे आपने staff और उसकी duties को भी plan कर लिया होगा उसके तरू यह होगा कि हर person को पता होगा कि उसका यह task है यह deadline है और उसने इस time limit के अंदर रहते हुए इस task को perform करना है तो इससे एक तो time जो है वो efficiently utilize होगा और दूसरा यह होगा कि staff की जो आपके resources है या आपके assets है कि staff भी एक तरह से asset ही है ना आपका ठीक है और उसके लावा जो आप personal assets जो हैं कि आपके organization में PC's इस्तमाल हो रहे हैं जो जो आपके assets इस्तमाल हो रहे हैं वो सब properly utilize हो सकते होंगे लेकिन अगर आप कहें कि जी आप बस 10 बंदों की team है और आपने एक organization में तर 50 system लेकर रख दी है अब 10 system तो utilize हो रहे हैं बाकी के 40 resources वो utilize नहीं हो रहे which means वो extra cost आपको पढ़ रही है तो ऐसा नहीं होना चाहिए quality management system के अंदर हम इन सब चीज़ों को properly plan करते होते हैं setting organization wide direction so manager से भी generalize की example दी आपको software की तो जो भी organization होती है वो ऐसा नहीं होता कि वो अपने आपको जहाना limited कर लेती है कि वो जो products बनाएगी वो सिफ एक ही system पे लाइक स्पोस डेस्टॉप application पर ही काम करेंगे वो जहाना web application पर या Android application पर काम नहीं करेंगे आप देखें जितनी भी companies अच्छी companies हैं अच्छे software houses हैं वो क्या है हर किसम की expertise के इसाफ से उन्होंने team जहाना वो develop की वी होती है team बनाई वी होती है और जिस भी किसम के उनके पस requirements आती हैं चाहे desktop application के लिए हैं चाहे आप जब भी किसी organization का प्लान कर रहे हैं आप अपी organization बनाना चाहरा ही हैं तो आप आपने जो प्लान रखते होती हो वो थोगा सा wise रखते होते हैं ताकि फ्यूचर में अगर आपको expand करना पड़ता है система करना पड़ता अपनी organization का expand करना पड़ता है तो आप easily expand कर सकें ऐसा तभी मुम्किन होगा जब आपने quality management system को properly implement किया होगा properly plan किया होगा, properly उसके work किया होगा then आप एक efficient way में ये task perform कर सकेंगे उसके लावा communicating readiness to produce consistent results तो communicating readiness से कि यहाँ पर क्या मुराद है कि आपकी जो भी projects हैं आप उनको properly communicate करें जो आपके clients हैं, आप उनको properly बताएं कि आपकी आपने जो हमें requirements दी हैं हमने उस पर इतना काम कर ली है properly उनके साथ meeting schedule करें अगर आपको लगता है कि वो product जो आपने बनाना है वो six months के अंदर complete हो जाएगा तो six months के अंदर उनके साथ meeting का schedule share करें कि हम इतने इतने time के बाद आपके साथ meeting करेंगे इस time limit के अंदर हम आपको जहना ये इतनी इतनी product का बारे में guide करेंगे इतनी product complete करके आपको उसका demo देंगे या आपके पास improvement करेंगे, testing करेंगे जिस तरह भी है आप उसको properly जहना plan करें plan करके अपने clients के साथ उसको properly share करें ताके आपको consistent results मिल सकें ऐसा ना हो कि आप पूरा का पूरा software बना चुकी है बना लेने के बाद, अब आप जब client के पास जाते हैं तो उसे आप जब software handover करते हैं तो software चलाते हैं, जब उसे demo दे रहोते हैं आप जहना properly communicate करें अपने clients के साथ अच्छा, elements की अगर हम बार करें हमने last lecture में भी elements को discuss किया था के quality management system के elements कों कों से होते हैं आज हम इनको एक दफ़ा दुबारा review कर लेते हैं हमने last lecture में इनको थोड़ा सा detail में भी देखा था डाइगराम के तुरू, आज मैंने points के तुरूं में यहां पर mention कर दी है डाइगराम भी जहना मैंने add कर दी है तो आपको hope so देखते ही सारी बाते clear हो जाएंगे लिकिन अगर नहीं होती तो आप एक काम करें lecture fourth पर जो जाके आप इसके इन जो steps हैं जो डाइगराम दीये में हैं उन steps के बारे में detail हमने last lecture में discuss की थी तो आप एक दफा उनको दुबारा सुन लेंगे तो आपको hope so यह clear हो क्योंकि quality management system एक ऐसा topic है, हमारा जो subject है इसमें quality पर बहुत ज़दा focus हुआ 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 है तो quality पर focus होने कोई से हमें कुछ चीजें हैं बार बार हर lecture में तकरीबर डिसकस करते रहेंगे वो बार बार आती रहेंगी तो हर बार पर हम यह नहीं करेंगे कि हम उनको जह हर बार deeply discuss करें तो यह होगा कि मैं आपको previous lecture का reference बता जे करूँगा आप उस lecture में जाकर उन चीजों को सुन लिया करेंगे और next lecture में हम उनको जो है ना go through कर लिया करेंगे कि हमने यह यह चीज़े लास्ट लेक्शर में पढ़ लिया थी So, each element of quality management has to achieve the overall goals of meeting the customers and organizations requirement जैसे भी मैंने आपस डिसकुस किया कि हर जो element होता है customer organization की requirement को meet up करने के लिए उनको sport करने के लिए उनके जो goals होते हैं उनको meet करने के लिए हमारे पास बहुत ज़्यादा helpful होता है तो quality management system जो है ना वो किसी भी organization की unique needs को जैना address करता होता है कि कोई organization उसकी जो भी unique needs होंगी उनको हम किस तरह से address करते हैं quality management system के थुरू कि हमने quality management properly की भी है तो हम उनकी हर किसम की needs को unique needs होंगी उनको address easily कर सकते हैं elements के अगर बार कर लें तो इसके elements को हम कुण से है all system have in common जितने भी हम हरपस quality management system होते हैं उन सब में जो common elements हैं आज हम वो discuss करने जा रहे हैं हमने specific elements को discuss किया था quality management के लेकिन आज हम common जो है ना तमाम quality management system के अंदर common points हैं उनको हम discuss कर लेते हैं थोड़ा सा फस्ट जो है वो क्या है the organizations quality policy and quality objectives तो अगर आप देखें तो जितनी भी companies होती हैं जो quality के point of view से उनके objectives होती हैं या उनकी जो policies होती हैं वो तक्रीबन मिलती जुलती होती हैं कुछ points का difference होता है लेकिन तक्रीबन जो generalized requirements होती हैं जो generalized policies होती हैं वो सभी के लिए same होती हैं क्योंकि अकसर जो होती हैं वो global होती हैं या कुछ होती है कि वो country wise जो है ना government की तरह से decided होती है होती है अपने बिजनिस में करती होती है अपने बिजनिस को बूस्ट रप करने के लिए अपने की जो है ना को वैलिवेबल बनाने के लिए तो वो हर और थोड़े कुछ points हो हैं वो वैली कर सकते लेकिन maximum जो होते हैं वो तक्रीबन सेम होते हैं इंस्रक्शन एंड रिकॉर्ड तो जो प्रोसीजर वो लोग अडॉप कर रहे होते हैं अब आप एक सॉप्टियर बनाना है सॉप्टियर बनाने के लिए मॉडल कौन से है अपने पढ़ा हुआ है ठीक है न सब मॉडल में क्या है सारे स्टेफ्स तो सेम ही है न तो जो भी organization इन मेंसे कोई भी model इंप्रिमेंट कर रही है तो उप्विस्टी बात है वो क्या कर रही है यह कि model वो ही एक ही फालो कर रहे है लेकिन क्या है चिर्फ क्या है अंदाज सोड़ा हो सकता है चेंज हो लेकिन मॉडल को इसके स्टेफ्स जो हैं वो उसी तर्टीब से फॉलो होंगे जिस तर्टीब से वो हैं तो जनरलाइज वो तकरीबन सेम ही होते हैं उसके बाद डेटा मेनेजमेंट तो data management के अगर हम बार करें तो हरो organization सबसे पहले क्या करती होती है requirement gathering करती होती है कोई product बनाने के लिए कुछ भी करने के लिए उसके बाद उसका analysis perform किया जाता है analysis के बाद उसका design होता है then coding होती है then implementation होती है then उसके बाद उसकी testing होती है ठीक है तो यह सारे steps जो है ना वो generalizing है यह same ही रहते है data management के point of view से भी ठीक है और जो हम databases बनाते है हो सचता है databases के अगर हम बाद करा है अगर हम back end की बाद करते हैं थोड़े सी के software बनाने जा रहे हैं suppose मैंने एक software बनाया है ताइम इस रिकूट के लिए दूसरा software जो है ना मेरे किसी student ने बना लिया आप मेंसे किसी ने बनाया है और वो बनाया है आपने कोई अपना इदारा open की है आपने उसके लिए जाएना bizu के लिए suppose आपने जाएना एक software बनाया है अब software क्योंकर दोनों institutional institutions हैं दोनों educational इस्टिटूट्स हैं तो हो सकता है कि आपने जो वीजियू का student form design किया हो और जो मैंने time institute का student form design किया हो वह हो सकता है बदाहिर सेम हो ठीक है या माइनल्स इसमें changing हो हो सकता है कि वीजियू का जो एडिमिशन form है उसकी fields means columns है उसके कुछ एक दो columns ज्यादा हो time institute के मैंने कि student form design किया उसमें एक दो columns कम हो means data थोड़ा कम required हो बीजियू में data थोड़ा ज्यादा required हो क्योंकि वह government institute है यह private institute है तो हो सकता है इस point of view से थोड़ा सा data का difference आजे लेकिन तक्रीबन में majority जो उसका fields होंगी या majority जो database का structure होगा वो तक्रीबन सेम ही होगा